अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बावर्ची की स्पेशल recipe, Garden Chicken की recipe. ये सेमी ग्रेवी के साथ बनती है। आप चाहे तो इसे ड्राई भी बना सकते हैं, आप इसे स्टार्टर के तौर पे भी खा सकते हैं, आप मेन कोर्स के तौर पे भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखें, यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है। ऑयल को जो है अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाए तो हम जो है ना इसमें चिकन ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने चिकन वन के जी लिया है और मैंने जो है ना छोटी मुर्गी का यहाँ पे यूज़ किया है। छोटी वाली जो चिकन होती है ना उसका, उससे बहुत बेहतरीन बनता है। ढाबा या बावर्ची की जो भी recipe होती है ना, अक्सर देखिए छोटी चिकन में बनती है तो बहुत उसका जायका बहुत ही डिफरेंट होता है। तो इसे अच्छे से हमें ना लाइट ब्राउन हुए तक कुक कर लेना है। आप चाहे तो थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। अच्छे से इसे हमें कुक कर लेना है चलाते हुए। देखिए हल्की हल्की कलर चेंज कर लिए है चिकन ने हमारे, तो और हमें ब्राउन करना है। देखिए जितना ब्राउन हमें चाहिए उतना हो चुका है। अभी इससे ज़्यादा आप ब्राउन करेंगे ना तो आपकी जो चिकन है ना वो कड़क हो जाएगी। तो हमें सॉफ्ट भी रखना है और फ्राई भी करना है, ऐसा हमें करना है। तो यह चिकन हमारे गल भी चुके हैं ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट ये यहाँ पे चिकन हमारे गल चुके हैं, टेन परसेंट हम ग्रेवी के अंदर कुक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए सारे चिकन मैंने निकाल लिया। अब उसी ऑयल के अंदर हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। आप क्रश करके भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि इसमें थोड़ा चाइनीज़ फ्लेवर होता है, तो वो हिसाब से आप इसे जो है क्रश करके भी जो है ऐड कर सकते हैं अदरक लहसुन को। अभी देखिए, पता नहीं मैंने ये कौन सा जो है कुकिंग ऑयल नया यूज़ किया, उसके अंदर बहुत फेस हो रहा है, तो ज़रा इग्नोर कीजिएगा इस चीज़ को। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे जो पंद्रह हरी मिर्चों को क्रश करके ऐड किया है। देखिए अभी इसे अच्छे से कुक कर लेना है। जब अदरक लहसुन और हरी मिर्चों की स्मेल चले जाए तो इसमें हम ऐड करेंगे एक चिकन मैगी क्यूब। और जब भी चिकन मैगी क्यूब ऐड करें किसी भी recipe में तो नमक को ज़रा ध्यान से ऐड करिएगा। इसी के साथ हम ऐड करेंगे one tablespoon red chilli sauce, one tablespoon green chilli sauce, one tablespoon Tabasco sauce. अगर आपके पास नहीं है तो आप जो है सोया सॉस भी यूज़ कर सकते हैं वन टेबल स्पून। और यहाँ पे हाफ टेबल स्पून मैं ऐड कर रही हूँ वाइट वाइट पेपर पाउडर। और इसी के साथ हम ऐड करेंगे वन टीस्पून जो है शक्कर, शुगर ज़रूर ऐड करिएगा, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बैलेंस करता है अपनी ग्रेवी को ये। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे सॉसेस को। और देखिए ये स्टेज पर मैंने गैस की फ्लेम को जो ऑफ़ करके फिर सारे सॉसेस जो है ऐड किए थे इसके अंदर। देखिए अब मैंने गैस की फ्लेम को जो है ऑन कर लिया है। अब यहाँ पे हम जो है चीज़ के दो क्यूब ऐड करेंगे। आप अमूल चीज़ या कोई भी चीज़ ऐड कर सकते हैं, बस मेल्ट होना चाहिए। अब ये चीज़ जो है वो मेल्ट हो जाएगा इसी की गर्माहट से। और इसी में हम जो है 150 ग्राम्स जो है फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हमें ऐड करना है। आप चाहे तो ये स्टेज पे थोड़ा सा दूध या पानी भी इसके साथ ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये सेमी ग्रेवी ग्रेवी होती है। और अगर आपको स्टार्टर के तौर पे खाना है तो आप कुछ भी मत ऐड करिए। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे जो है ना one teaspoon green food colour add किया है क्योंकि ये Garden Chicken है तो ग्रीन कलर में बनता है। तो इस तरीके से कलर कलर को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैं इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करूँगी।
देखिए, दूध मैंने थोड़ा सा ऐड कर लिया है, ग्रेवी हमारी हो चुकी है रेडी। अब चिकन हम अपना इसमें ऐड कर देंगे और फिर से मैंने गैस की फ्लेम को जो है ऑफ़ कर दिया है। इसका फ्लेवर ना एकदम डिफरेंट आता है, चाइनीज़ में भी आता है, क्रीमी क्रीमी भी आता है। आपने जो ढाबे पे चिकन खाया होगा ना, उस तरीके का फ्लेवर रहेगा, लेकिन सॉसेस का जो फ्लेवर है वो बिल्कुल डिफरेंट आता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। और जब भी ट्राई किए कीजिए, मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब जो है ना, चिकन को हमें जो दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेना है और उसके पहले हमें यहाँ पे ऐड करेंगे कोरिएंडर, फ्रेश कोरिएंडर हमें यहाँ पे ऐड करना है। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कोरिएंडर ज़रूर ऐड करिएगा इसके साथ। अब देखिए, इसमें मैंने थोड़ा सा दूध ऐड कर दिया तो ये सेमी ग्रेवी हो गई है। अगर आपको ड्राई चाहिए तो आप मत ऐड कीजिए, स्किप कर दीजिए। अब इसे हम जो है दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। ढक के कुक करना है क्योंकि टेन परसेंट चिकन हमारा कुक होना बाकी है अभी। देखिए, तीन मिनट हो गया है, तीन से चार मिनट होने के बाद और यहाँ पे कुक हो चुका है। और अभी मैं जो है आपको ना दिखाती हूँ इसका लुक। ये देखिए कितना बेहतरीन सा हमारा Garden Chicken बन के रेडी हो गया है। तो अभी मैं आपको मिलती हूँ सर्व करने के बाद। देखिए रेडी है हमारा बेहतरीन सा एकदम यूनिक स्टाइल बावर्ची स्टाइल Garden Chicken की recipe. ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरे Garden Chicken की recipe अच्छी लगी है तो मेरे Channel को लाइक शेयर एंड subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिए, उससे आने वाली सबसे पहले recipe आपको मिलेगी। अगर आप नोटिफिकेशन बेल नहीं ऑन करेंगे तो आपको recipe नहीं दिखाई देगी। तो चलिए चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।